नमस्कार स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल हेल्टिप सिंदी में आज मैं आपको बताने वाली हूँ खस-खस के फाइदे आए जानते हैं इसके बारे में खस-खस कैलसियम, पोटेशियम, मैगनेशियम, आईरन, डाइटरी फाइवर और इजेंशियल फैटी एसिड्स का खजाना है ये हमारी सिहत और सुन्दरता दोनों को ही निखारता है तो चलिए जानते हैं खस-खस के फाइदे खस-कस की तासिर ठंडी होती है और ये हमारी शरीर के लिए एक वूलिंट का काम करता है मूं या पेट में छाले होने पर खस-कस को फीज कर उसमें ठोड़ी से मिश्री मिलाकर खाने से बहुत ही रिलीद मिलता है साथी साथ गर्मियों में खसकस का शर्बत पीने से लू भी नहीं लगती और शरीर की जलन भी दूर हो जाती है खसकस में फाइबर बहुत अधिक मात्रा में होने के कारण इसे खाने से कब्ज या कॉंस्रेपेशन की प्रॉब्लम दूर होती है इसे आप अपने सैलेड में या सूप में आसानी से एड़ कर सकते हैं या फिर आप अपने मिल्स से थोड़ी दिर पहले पीसी हुई खसकस को खावी सकते हैं अगर आप depression या तनाव से परिशान है या फिर आपको रात में नींद नहीं आती आप insomnia की बिमारी से ग्रसित हैं तो रात को सोने से पहले खस-खस को दूद में डाल कर पीजिए खस-खस में कुछ ऐसे compound होते हैं जो हमारी mind को relax करते हैं और ये neurotransmitter के reproduction में help करते हैं brain की functioning भी improve होती है खस-खस में calcium, magnesium और phosphorus होने की कारण ये हमारी bone health के लिए हमारी हट्डियों के स्वास्त के लिए बहुत ही beneficial है इससे हट्डिया मजबूत होती है इसे खाने और इसका लेप जोडों पर लगाने से जोडों के दर्द में instant relief मिलता है खस-खस में essential fatty acid होते हैं जो कि heart में cholesterol level को reduce करती हैं इसे खाने से हमारी दिल की सिहत अच्छी रहती है और heart attack या stroke आने के खतरा बहुत ही कम हो जाता है खस-खस हमारी immunity यानि कि रोग प्रतिरोधक छमता को बढ़ाने में भी बहुत helpful है क्योंकि इसमें zinc काफी अधिक मात्रा में होता है और zinc हमारी body में immune cells के production को increase करता है खस-खस में कुछ ऐसे antioxidants भी होते हैं जो कि हमारे शरीर में cancer cells की growth को रोखते हैं इसलिए खस-खस से कई तरह के cancer से हमारा बचाओ होता है अगर आप acne, pimples, skin braces, eczema से परिशान हैं तो PC हुई खस-खस को गुलाब जल में मिलाकर एक गाढ़ा paste बना लीजी और रोज इस paste को skin पर लगाईए ये इचिनेस को reduce करेगा, pimples को reduce करेगा और तवचा की ताग थपने भी दूर करेगा हमारी kidneys में crystal वनने से भी खस-खस रोकती है जिससे की kidney की पत्री होने का खत्रा बहुत ही कम हो जाता है तो दोस्तों ये थी खस-खस के कुछ फाइदे, उमिद करती हूँ दोस्तों आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी दोस्तों हमारी वीडियो को लाइक करे, शेयर करे और चैनल को सस्क्राइब करना ना भूले सभी वीडियो को देखने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके